भी not only दिमाग में घुसे, तो सिधा सिधी जानना है, रे बेटा, not only ये लो रे तर बपा के, not only आगलो, not only, जब not only आया, तो आगे हमको ढूनना है, but also, क्या ढूनना है, but also, तीनों के नाम के पहले, जैसे, Monday, on Monday, जैसे, Sunday, on Sunday, अभी हम पढ़ेंगे, ये, क्या बोलते ही, error question, ठीक है, आप देखेंगे इसमें, कि कितना grammar use हुआ है, कौन गलत है, और कौन नहीं गलत है, क्यों नहीं गलत है, आप close test और error का series देखी रहे होंगे, आप देखें, पीछरा वीडियो कुछ देखें, अगर लगता है, कि हम कुछ सीख रहे हैं, कुछ अच्छा मिल रहा है हमको, तो आप continue रहे हैं, ये तो आप क्या करें, कि आपको सरकारी नोकरी लेना जोड़िया, आपका समय बहुत किम्ती है, तो यहीं कहेंगे, कि अगर अच्छा लगे, तब continue रहे हैं, ये तो फिर और भी हैं, तो आ करते हैं, आगे, हाँ, ये कोशन लंबा देख करके डरना नहीं है, कि एतना बड़ा है, क्योंकि खोदी पहाड़ा निकली चुहिया, मतलब है खली लंबा, लेकिन कोशन का एंसर वही है, जो ग्रामर है, एक्दम छोटा सा एंसर है, ठेक है, और ये आज का जो सेशन है, आसान सा कुशन दिया हुआ, एंसर आसान है उसका, ठेक, तो आगे बढ़ें, चलिए बढ़ते हैं, दा पबलिक वर्क, अब ये जो दा पबलिक है, ये क्या है, दा हमारा है, दा हमारा क्या है, डा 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 ह तो यह आर्टिकल है हमारा डेटर्मिनर है अगर इसके बाद जो कि एक वर्ड है तो इसका मतलब वो नाउन होता है तो इसके बाद के इतना वर्ड है दा के बाद एक ही तो वर्ड है और जब एक वर्ड है तो इसका मतलब क्या है नाउन है अब सवाल कि एक वर्ड है तो नाउ होता है पहचानना बहुत आसान होता है नाउन क्या होता है जिसको प्लूरल बना सकते हैं वह हमारा नाउन है एड्जेक्टिव क्या है जो कैसा कैसी के जवाब दे दे वह हमारा एड्जेक्टिव है जैसे ओ यू एस इंडिंग वर्ड भी एड्जेक्टिव होता है अधिकतर क बात कर रहे हैं, और ICエnhuks Texas adjective होता अधिक्तर, E& इन अधिक्तर adjective होगा करता है, और नहीं तो ऐसे समझते हैं, जो कैसा कैसी का जवाब दे दे, वो हमारा adjective है, जैसे, वो बहुत करिया है, वो बहुत काला है, काला है, जवाब कैसा कों डया है, काला तो यह जो ब्लैक है हमारा वो एड्जेक्टिव है जैसे वो बहुत गरीब है कैसा है गरीब है तो यह जो गरीब हुआ वो हमारा एड्जेक्टिव है जैसे यह सट पिला है कैसा है सट पिला है तो यह जो पिला है वो एड्जेक्टिव है तुम छुचुचुंदर जैसे दिखती है तुम चुचुंदर जैसा दिखती है तो तुम चुचुंदर जैसा दिखती है तो कैसा दिखती है चुचुंदर मारल जैसा दिखती है यह चुचुंदर क्या एडजेक्टिव है ठीक तो अब समझ में आ गया एडजेक्टिव क्या और एड़र्ब क्या होता है और जब संख्या का पता हो, तब दा आगे बढ़ते हैं, अब यहां लिखा ले दा पॉब्लिक, अब यह दा के बाद नाउन आगया, लेकिन यह नाउन कैसा है, प्लूरल नाउन है, क्योंकि पब्लिक का बात कर रहे है, प्लूरल नाउन है, तो हम लोग एक चीज सिखें हैं, कि singular subject अगर हो तो आगे singular भर्व देंगे, अगर plural subject हो तो आगे क्या देंगे plural भर्व देंगे, मतलब singular subject, singular भर्व, plural subject, plural भर्व, मतलब अगर हम लिखे हैं राम, तो इसका मतलब आगे easy लिखेंगे, या has लिखेंगे, या was लिखेंगे, singular लिखेंगे, लेकिन हम लिख दिये रा रामेट से हम वर, रामेट से हम हैब, यह हो सकता है, तो singular भर्व, singular subject, plural भर्व, plural subject, आगे, तो याद रखेगा कि singular subject, singular भर्व, और ऐसे नहीं याद होता है, तो subject जो होता है, नाउन, उसमें नाउन में हम क्या करते हैं, जब S लगाते हैं, तो वो हमारा होता है, plural, लेकिन भर् सिंगूलर, तो याद रखेगा, भर्व में S लगा, तब वो singular, अगर नाउन में S लगा, तो वो plural, नाउन में S लगाने के बाद, यह plural है, लेकिन भर्व में S लगाने के बाद, यह singular है, यानि हम याद रखने के लिए इतना कर सकते हैं, कि नाउन जो है, एक बटा भर्व है उठा है अब याद हो जागा ने अपन सरकारी जगाड़ा यह हमारे यह मेरे सरकारी जगाड़ा याद रखने के लिए ठिक आगे बढ़ते हैं अब यहां लिखे लें The Public अब Public तो बहुत सारा और Public है तो Public हमारा क्या है Plural जब Plural है तो आगे भर्व है और भर्व भी हमारा क्या चाहिए प्लूरल फॉर्म में चाहिए तो यह प्लूरल फॉर्म में हो गया क्यों क्यों क्योंकि भर्व में ऐसे लगता तब तो सिंगलर होता है तो ऐसे नहीं है इसका मतलब यह प्लूरल है अभी तक सही है तो वर्क डिपार्ट ब्रक्राइब अच्छा एक मिनट सॉरी यहाँ भर्म नहीं है लेकिन फिर भी आगे हैं को समझ लिए भर्म 02 यह ए olhar यह हमारा हो गया यहां भर्म तो एक मिनट अब ये जो public work department अब तो ये singular हो गया क्योंकि हम केवल the public ले रहे थे अगर हम ऐसे ही समझें कि अगर इसको हम मिटा दे यहां तक कर अगर हम मिटा दे तब यहां तक सही हो जागा the public work लेकिन अगर इसको मिटा दे तब आगे हमको पता चला पढ़ने से आगे पता अचला नहीं यह पूरा कपूरा एक है public work department है और यह public work department में रख्या है singular है यह public work department क्या हमारा singular है और जब अभी बोले कि singular subject singular भर्म प्लूरल सब्जेक्ट प्लूरल भर्म अब यह तो हमारा public work department है कोई निश्चित डिपाट्मेंट तो singular है क्योंकि अगर plural होता तो यहां होता departments तब यह plural होता ठीक लेकिन यहां singular लिखा हुआ है तो आगे भर्म भी हमारा क्या है singular है has तो कि as for singular तो भर्म में एस लगा तो has to singular ठीक आगे जब singular है तो यह लखे ले हैs पर पोज अब गलती मिला क्या मिला गलती कि एक होता है एच और एच के साथ हमेशा भर्म का तीसरा परियोग होता है इसके साथ क्या होता है भर्म का तीसरा परियोग होता है तो कौन-कौन होता है have has had यह जो तीनों है यह तीनों के साथ भर्म का थिरी फॉम परियोग होता है लेकिन हैस के बाद थिरी फॉम नहीं लिखा है है इसके बाद कौन सा फॉम लिखा हुआ है पहला अगलत हो गया अभ देखते हैं कि आगे क्यों नहीं गलत है यहां लिखाव है तू हमेशा अपने साथ कि पहला फौर्मलेता है तो हमेशा अपने साथ क्या लेता है भर्व का पहला फूम लेता है और अगर जो की टू के बाद अगर भी हुआ तो भर्व का तीसरा फूम होगा तो टू के बाद भर्वन और टू के बाद भी रहा तो भर्व का तीसरा फूम लेकिन ये हमको कहेगा कि आप active Voice में है और ये कहेगा कि आप must चुछुआ दर ये सब बैटके passive Voice में है ठेक तो ये active में है ये passive में है लेकिन आब यहां तो sentence active में ही है दूबारा तो कहीं कुछ बात नहीं किया गया तो active में है तो true के बाद यहां construct verb 1 है इसका मतलब यहाँ सही है कोई गलत नहीं है आगे एन हमारा क्या है फिर से डिटेंबिनर अनिके आर्टिकल और एन इलेवेटिड कोरीडूर अब यहाँ दो वड़ आ गया तो आप लोग सुचें कि पपा दो वड़ आ गया और दो वड़ आ गया तो क्या यह नाउन है क्योंकि बोले थे अगर दो वड़ आ गया तो लास्ट प्ला राउन है और पहला एडजेक्टिव है तो हाँ है ठिक तो यह एडजेक्टिवर यह नाउन है अभी तक कोई दिक्कत नहीं है कि end के बाद adjective or renowned आया है तो elevated corridor यह सही है घलत नहीं है which will run अब will हमारा क्या है अब which तो हमारे relative pronoun है ठिक तो which जोड़ेने का काम कर दिया अब यहाँ will क्या है model और model के बाद आने वाला verb का कैसा form होता है भर्व का पहला form होता है लेकिन अगर model के बाद भी लग गया तो फिर भर्व का तीसरा form होता है model के बाद भर्वान आता है और model के बाद भी आगे तो भर्व का तीसरा form होता है तो यहाँ लिखाल है model run तो इसका मतलब यह सही है यहाँ कोई गलती नहीं है विल रन पैरलल समांतर चलेगा अब किसके लिए to the national highway किसके लिए चलेगा national highway के लिए अब फिर दा हमारा क्या है डिटर्मिनर है और जब दा डिटर्मिनर है अर्टिकल है तो उसके बाद फिर से दो बड़ आ गया तो इसका मतलब यह noun है और यह हमारा adjective है इसका मतलब भी तक सब सही था कोई गलती नहीं था कहां गलती था तो हैज के साथ proposed है तो यह पहला समझ में आगे होगा आगे बढ़ते हैं उसके बाद है different colored natural foods not only यहां लिखा ले different colored अलग-अलग color different तो ठीक है different colored है इसमें क्या गलती करें खुछ नहीं गलती करेंगे natural foods का बात किया है प्रकरतिक जो फूट है उसका बात किया है जब भी अगर आगे है यहां कोई गलती नहीं है different colored natural foods यहां तक तो खली एक ही चीज लिखा हुआ है तो यहां कोई गलती नहीं है कोई है ना भर्व का हमको पैचाने मिल रहे है ना हमको कुछ पैचाने मिल रहे है तो different colored natural foods simple एक word है हो गये सही not only जब भी not only दिमाग में घूसे तो सिधा सिधी जानना है रे भेट्टा not only यह लो रे तर बपा के not only आगलो not only जब not only आया तो आगे हमको ढूनना है but also क्या ढूनना है but also अर जो कि अगर neither आएगा ना और लिग देते हैं अगर neither आया तो ढूनना है nor अगर जो कि either आया अगर either आया तो ढूनना है or अगर so आया तो ढूनना है that अगर whether आया whether तो ढूनना है or wither or either or neither nor not only but also so that अगर ये वड़ा है ना तो हमको relation ढून रहा है अगर not only question में देखें धून इसकी बाप कहाँ खी but also मिलतो कहीं कहीं जरूर मिलता और neither मिला nor ढून रहें कहा हैं और धून रहें और इदर आया और धुनने कहा होने जा रहे लिए सो देट सो आया है तो देखतो नहीं है तो गलत करने भे ऐसा ठीक है आगे तो नोट आया है तो क्या ढूनने आगे बटल सो ढूनने तो not only put a smile not only put a smile अब फिर से स्माइल हमारा नाउन हो जागा ओन क्या प्रिपोजिशन याद रखेगा प्रिपोजिशन के बाद आने वाला भर्व कैसा था भर्व का चौथा प्रम होता है ठीक लेकिन अगर प्रिपोजिशन के बाद भर्व नहीं आया तो ठीक है आगे कोई नाउन होगा आगे कोई तो अल्ली था थो ऑट अल्सो ढूमना था फेटा मिला इसका पूरे ग्रोथ अब देर किसके लिए बच्चा के लिए बच्चा प्लूरल चेल्डरेंस देख तो ऑब राल ग्रोथ तो अब यहां समझ में आया कि यहां कि था यहां कोई गलती नहीं था नौट अल्ली सही है घंव क्या बोलते नाओन आया है और हमारा प्रीपोजिशन है उसके बाद कोई अबजेक्ट चाहिए नहीं है तो कोई नाओन चाहिए तो है चिल्डन से यह कोई गलती नहीं है तो समझ मागए नॉट ऑनली कभल हमको चाहिए पक्तल सब्सक्राइब रहा है तो, ये हो क्या है, सäकेट नंबर, समझ भाई रहा है, आगे, है दा कांस film festival अभी है तो कोई समारों कre जा ही रो ही रोड़ को बनाया जाता है और दिया जाता है प्राइज वराज है ननले लिंगलेश्य कलेश्य पांशॉर रोकेला तो नट राज तो फुसफुस यह पिन सिलें तो talkining तूर को काम नष्कों है तो कांथफिन क्या है सिंगूलर की ये कांथट फिल्म फेस्टीबल फेस्टीबल अब भी गलपा है तकांथफिन फेस्टीबल अब ये passing Question प्लूरल भर्व प्लूरल सब्जेक्ट यहां सिंगुलर सब्जेक्ट हो गया क्यों क्योंकि सब्जेक्ट जब सिंगुलर है तो आगे भी सिंगुलर होना चाहिए हम तो इसका मतलब यह भी सिंगुलर क्योंकि भर्व में स्पॉर सिंगुलर तो यहां क्या होगा attracts इसमें इंग डालो तो कांट्स फिल्म festival तो यहां हो जागा attracts अब ही यह गलती मिलिया कि यहां क्या लगाना पड़ेगा ऐसे लगाना पड़ेगा आगे देख लेगा अब सम यहां सम लिखा लैं सम के बाद तो प्लूरल आने चाहें देख लेते हैं Sum of the, ठीक है, Sum of the world's most famous people, people क्या है, pluralin है हो, तब plural, तो यहां है, Sum of the world's, है ना, दुनिया के most famous people, अब थोड़ा सा समयलते हैं और फिर से हमारा फिर पूजिशन है अगर भार बुड़ाते हैं तो आई एंजी देते हैं नहीं भार में तो कोई अब्जेक्ट है है दा क्या है हमारा डिटेर्मिनर है आर्टिकल है और आर्टिकल के बाद लिखा हुआ है वर्ल्ड्स most famous people है ठीक तो यहां कोई गलती नहीं था तो गलती कहां तो पताला क्या आगे बढ़ते हैं ओन सेप्टिमबर 11 आप याद रखेंगे इस सीज को कि दिनों के नाम के पहले on लगता है तारिक के नाम के पहले on लगता है ठीक का का बोले हम दिनों के नाम के पहले जैसे Monday on Monday जैसे संडे ओन संडे कभी कभी होता है सिंस संडे ऐसे संडे होता है कभी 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 क्या होता है सिंस संडे तो आप याद रखेगा कि जब भी दिन में को का हिंदी निगले ना जैसे स्कूल मंडे को खुलेगा तब ओन जैसे स्कूल will open on Monday school will open on Monday Monday को खुलेगा तो को आ रहा है हिंदी तो on लगाएंगे school will open on Sunday on Sunday तो इसका है on लगेगा लेकिन अगर निकले न कि यहां से यहां तक बंद रहेगा school will close Sunday Monday तक बंद रहेगा तो since Monday जब तक हिंदी निकले तब since लगाना है और नहीं तो दिनों के नाम के पहले on लगाना है तारिक के नाम के पहले on लगाना है ठीक है तो तारिक के नाम के पहले on लगाएंगे तो यहां कहां गया तो यह तारिक है September 11 तो यहां on लगल है इसका मतलब अभी तक सही है 2000 ठीक है अभी तरह को गलत नहीं पहले कुछ गलत कर दिए जबर जास्ती ठीक है टू हाइजक्ड का मतलब होता है कबजे में कर लेना हा ना पैसा उसा मांग करता है वो लोग ना उसको कते हाइजक्ड एरोपलेन इसा होता ना aircraft वेकर दलती नहीं two hij quicker craft to the world trade center in new york Craste हो गया है hijeck aircraft था वो क्या हुआ है crash हो गया है किस से जाकर के टकरा गया है world trade center से कहाँ पर in new york में अब इन है अच्छा आगे बढ़ते हैं पहले देख लेते है two hijack two hijacked aircraft two hijack aircraft था कोई गल्टी नहीं है इसको बता दिये एक रह जिंट हो गिया है एक बात याद रहेगा थोड़ा कि crash to नहीं होता है टकराना का जो meaning होता है crashed into आप इसको लिख लिजेगा यह फिक्स पुरू Thousand crashed into का मतलब होता है जाटके ध्ढाव से टकरा जाना मुह एक भरे crashed into crashed into का मतलब होता है तकरा जाना तो यहाँ हो जागा into ठीक तो यहाँ crashed into the world trade center world trade centers में अब यह in क्या है तो in एक होता है place के लिए दो चीज लगता है एक at लगता है यह in लगता है in लगता है बड़ा place में और यह जो e लगता है यह चोटा place में लगता है ठीक यह चोटा place में लगता है at चोटा place में लगता है और in बड़ा place में लगता है ठीक तो यहाँ नियॉर्क है तो कोई चोटा place थोड़ी है का हम गाओं जिसन दारू अमर गाओं का नाम तो दारू यह तो इतना बड़ा है New York New York का नाम जागा जाता है ना जाना जाता है तो New York है इसलिए यहाँ इन है एट नहीं है ठेक है तो यहाँ तक सही हो आफ गलती कहां तो पता लग गया आगे यह सब अबरी पुछा गया थाइस में The promoters promote करने वाले of made hospitals medical hospital, made hospitals has agreed to sell their business to pal hospital pal hospitals अब आगे पढ़ते हैं कि है क्या यहाँ क्या लिखाल है the promoters अब the promoters है ऐसे लगल है इसका मतलब यह plural हो गया आगे भर भी हम को कह चाहिए plural चाहिए आगे यहाँ लिखाल है op made hospitals यह भी plural है अब हम करेंगे निसला subject तो हमारा plural है यहाँ तक कोई गलती है का है कुछ नहीं गलती है यह भी plural में है यह भी plural में है दोनों बता रहा है कि यह promoters जो है medical hospital का promoters का वारिम बात कर रहा है तो यहाँ सही है यहाँ तो कुछ गलते नहीं है क्या है अब जब यह plural है तो आगे आने वाला S4 क्या होता है Singular तो फिर S4 singular क्या कर रहा है यह तो have करना पढ़ेगा और फिर देखेंगे कि इसके बाद भर्ब का तिसरा फॉम है कि नहीं है क्योंकि H के साथ भर्ब करी आता है तो यहां करना पढ़ेगा have और यहां होगा agreed हाँ मिल गला भर्ब का तिसरा फॉम है सही है तू हमारा तू के बाद क्या लगता है तू के बाद आता है भर्ब का पहला फॉम तो तू के बाद भर्ब का पहला फॉम तू सेल है तू सेल है ठीक आगे डेर बिजनस किसका बिजनिस आपने बिजनिस के बारे में बात कर रहा है। ठीक है। Second ball hospitals किसको पाल hospital को। यहां तक ठीक कोई गल्टी नहीं है। अब आप लोग को यह समझ में आ रहा हूंगा कि रेचल हम यह हैं इसलिए लगाव हॉश्पिटल्स कि यहां लिखले है मारा सब्जेक्ट कोन है दपर मोटर से अब आप लोग सुचिए कि जानगे आप आप केशे जानगे की वुला है तो आप याद रहें कि जब भी हम लगाते हैं को भर्व तो उसके पहले देखना है कि subject कौन है अगर नहीं पहचानने आता है कि subject कौन है तो सबसे पहले घासकते जो घासकते जो अगर घासकते घासकते यहाँ preposition मिला हुए फट से रुख जाना है घासक गये नहीं है घासक गये नहीं है घासक मिल गया तो इसके पहले वाला preposition होता है हमेशा इ हों कि यह देंगे लेकिन यहां पीछे गए पीछे गए ओफ आ गया तो इसके पहले वाला सब्सक्राइब पर मोटर्स यहां लोरल है उसकी लिए है लगा है उस्पिटल्स के लिए नहीं ठेक आगे बढ़ते हैं दा लॉंच ओप दा फिर से हमारा वोई डीटर्मिट लॉंच हो गया नाउंच ऑप आप प्रिपोश्ट दा इसके बारे मिन बता रहा है इपड़ूता से इलेक्ट्रिक कार के बारे मिन बता रहा है अब यहां तीन वर्ड है अब तो हिन्वाग आप अब समझ मे आगा तो यह यह हमारा नाउन, यह हमारा एडजक्टिव, और यह हमारा एड़व, क्योंकि तीन वर्ड होता तो इसे ही लिखते हैं ना, और चौन्था रहता चौन्था वित्रे जा, चौन्था कॉंट्री नहीं करना है, तो हो गया, यहाँ तो कोई गलती नहीं था, दा लाउंच आफ दा इसमें कोई गलती है, ना कहीं भर्व है, ना कोई सब्जेक्ट है, ना कोई फिक्स कुरी पुरी पोजीसिटन है, कुछ नहीं है, स्माल इड़ड्रिक कार, यहां कोई गलती नहीं है क्योंकि दा के बदा। सोब सटिक दूज डा नुए, न उन्हें है, अब तक कोई गलती ही है अब एक चीजा कि डिपेंड तो गलती है कि डिपेंड यह ना डिपेंड ओन का मतलब होता है फिक्स प्रिपोजिशन है यह याद करना पड़ेगा डिपेंड और मतलब निर्भार होना डिपेंड और मतलब निर्भार होना यह फिक्स प्रिपोजिशन है तो यहां टू न नहीं है तो ठीक है बायर्स तो आया कोई ना हूँ ठीक तू फिर से मेरा भर्वा तू फिर आया तो तू के बाद भर्वान आता है तू पे है यह सही है मोर फोर इट जाते है अना मोर फोर इट इसके लिए कुछ जाते है तो यह भी सही है मतलब गलत कहा था 30 पेंट ओन समझे मारा आगे बढ़ते हैं मेनी ओफ चैनाज एक्सपोर्टस अब थोड़ा से मेनी के कहा नहीं समझते हैं जिसे अगर मेनी लिखा हुआ है तो अगर मेनी है तो इसके बाद आता है plural सब कुछ plural नाम तक प्लूरल नाम लेकिन अगर मेनी के बाद आ है तब आएगा singular लेकिन वही अगर अगर ग्रेट मे को हैंक. तब। भी आगा प्लूरल. न्याद हुआ इसे याद करते हैं मेंη प्लूरल ब estás O तो बनेक원 मेनी के के तुरंत whad Plural चाहिए और लेकिन हम मेनी के बाद अगर आ लग यह तो क्या है सिल्ट क्यों क्यों कि पिछले मेनी के बाद अगर आया तो वह सिंगूला लेकिन मेनी के बाद कुछ ने छुछे मेनी है तो प्लूरल तो यहां मेनी के बाद आ है क्या नहीं है तो सब प्लूरल होगा बढ़ते हैं आगे जब सब प्लूरल है तो आगे बढ़ते हैं प्लूरल होगा कि नहीं तो मेनी of China's exports plural हो गया जब यह हमारा plural है तो फिर यहां भी क्या होना चाहिए plural होना चाहिए तो यह has क्या गया क्योंकि as for verb में singular होता है तो इस has को करेंगे have आप तो आसान हो गया answer है मिल गया हमको आगे अब has been redirected इसे दुबारे redirect किया गया है और जब किया गया है तो यह sentence पेसिब में है अब आप लोग का सौल बपा इस पेसिब में कैसे है आप कैसे जाने कि यह पेसिब में है तो before बाप इस बपक के एक बेटा साथ को is am are was were been और एक been है ना अगर इस सभी के साथ अगर भर्व का तीसरा form है तो समझ जाना है कि वो भर पेसिब voice में है तो क्या यहां बीन नहीं है बीन तो है और बीन के बाद भर्व ठेर नही डिरिक्ट है जब है तो इसका मतलब यह क्या है पेसिब वाइस में में यदो ट्रव तो आटों के साथ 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 एक दो ती चार पांट छे साथ आठो के साथ अगर भर्वक्री आया तो समझ जाना वह सेंटेंस पेसिब में है आगे बढ़ते हैं तो वहह तक हो गया है अब वह तो गलत हो गया है अब आगे देखते हैं कि सही है की नहीं थी फिर-दा इन वीउ ऐब द और वह गल्लवी का पर्योग हूँ एस अब यह औप है और के बाद फीर से deployed का पर यूग होए दा के बाद आजने वाला जयगभड तो अब समझ में आगा कि यहां गलती क्या था कि यह जो मेनी ओप एक्सपोर्ट से यह प्लूरल है तो यहां क्या हो जागा समझ मां गया बाकी को गलती नीचे नहीं था ठीक यह खली नाम कॉंट गनाए गया है कि कैसा एक्जेप्शन चलाया जा रहा था ड्रैविन इक्डॉ अगे क्मांडेट बी ऊंड़ें मतलब वो कमांड किया हमको नहीं बोलता है कि यह तूं कैसा कर रहा है जैसे तूं महीरा बाप है यार ऐसा ओडर बाप भी नहीं देता मेरा तो ही कमांडेट वी वो मुझे commanded किया क्या as if मानो की as if मानो की he was my husband वो ऐसा command के जिसे हूँ मेरा मरद है मतलब मेरा पती है ऐसा command के जिसे हूँ मेरा मरद है मेरा पती है हूँ नहीं जब भी कोई कलपना वाला बात आए तो हमेशा उसके साथ हम वर का परियूग करते है अगर if के साथ कोई कलपना वाला वाकी अगर वर का परियूग है तो आगे would plus भरवन होगा अगर कोई कलपना वाला वाकी है अगर if के साथ परियूग हूआ वर तो आगे क्या आगा would plus भरवन कैसे अगर हम पंच्ची होते if I were a bird तो I would fly आए सब उड़ गये होते हैं इसका मतलब हो गया न कि ससका क्या लगेगा तो तो यह कहानी समझ मां गया तो जब भी अगर कल्पनीक वाकिय हो जिसमें की क्या हो वो नहीं है कल्पना खली कर रहे है कि तुम ऐसा कर रहा है कमांड हमको जिसे तुम मेरा बराद है तुम मेरा पती है है कि अपति नहीं है लेकिन कलपना कर रहा है तो इसका मितलब कलपना कर रहा है तो क्या होगा वर होगा ऐसे भी यादर कि कर इफ, इसके साथ वर का ही परियोग होता है, अधिक तर आर काल्पनिक वाक्त है, तो as if, he, वर होगा, हलाकि he, इस सब सोच रहागा, गरिसला singular है, तो वाज होगा, नहीं क्योंकि, इफ है as if, है, as the 가족 है, यह सभी के साथ वर परियोग होता है, क्योंकि तलपना वाला वाकिय है तुम बात करते हो मानो की तुम पागल हो तुम पागल है का नहीं खली बोल रहे हैं कि तुम बात करते हो मानो की तुम पागल हो लेकिन पागल है का नहीं है तो जब भी ऐसा हो कि वो नहीं है लेकिन फिर भी अगर वैसा काम कर रहा है तो वह महां वर का परियुक करेंगे तो यही कमांडेट भी वो मुझे कमांड किया as if मानो कि he was my husband क्यों मेरा मरद है मेरा पती है तो गलत होगे ना तो यहां क्या पढ़ने बड़ेगा वर लेकिन सब सोच रहेंगे इस अलवाद सही था नहीं ठीक अब माय यह माय क्या है इसको बोलत होता है चाटने में कि साला हीज है क्या पजी चीब की फजीशिव प्रोणाउन तब हम समझें जब कोई हक दर्शाता है ना तब हुए पोजीशिव एड़ेट्टीव और जब हक नहीं दर्शा है तो वह पजीशिव प्रोणाउन ठीक यहां लिखाले माइट मेरा मरत मेरा परियोग है अगर ही के बाद कोई भी नाउन नहीं है तो समझ जाना है यह क्या है हमारा pronoun है अगर कोई हिस के बाद noun है तो वो positive adjective है अगर noun नहीं है तो वो क्या है pronoun है ठीक नहीं एक एक्जामपल देख के समझाते हैं जैसे यूर यह है positive adjective लेकिन यह है yours यह है positive pronoun हम लिखें this is your pain this is your metony this is your metony ठीक अब तो यह क्या है positive adjective तो यहाँ noun है metony, metaway wala लेकिन अगर यहीं चीज अगर इसका पर्यों करें तो फिर noun नहीं देंगे जैसे this is this metony is yours this metony is yours आप देखिया आगे noun आया नहीं आया आगे noun आया नहीं आया तो this metony is yours मतल़ यह positive pronoun है तो आगे noun नहीं आएगा और यह अगर adjective है तो आगे noun आएगा पुल मिला कि यहाँ ऐस है तो नाउन नहीं देंगे ऐस नहीं है तो नाउन देंगे अब समझ में आगे बढ़ते हैं तो हो गया यहां तक तो समझ में आ गया इसलिए यह पोजिसीव इचेकटीव है तो आगे noun है यह भी सही है आगे अगे इंघी इंग्लीज इता है फोपुलर लेंग्वेज आम आगे सौट अफ्रीक आगी नाग्वेज दीगी जगा के नाम है अमंग इस्ट भी काट देंगे क्योंकि आमंग जो है ना वह दो से ज्यादा माता हम सौथ इंडियन का पूरा बाग कर रहें ना बिट्विन रहता तो दो में लेकिन यहां आमंग का बाग कर दें पूरे यहां भी सही है लेंग्वेज लिखा गया है उसमें को यह अटवर्भ हो गया यह एड्जक्टीव हो गया और यह हो गया हमारा नान तो यहां तक सही है कि अगर जो की लखाववा हैं इंग्लिछ अगर लिखा हुआ है English तक तो वो भासा है यहां लिख देता है यह भासा है अगर लिखा हुआ है Hindi तो वो भासा है अगर लिखा हुआ French तो वो भासा है लेकिन अगर इसके साथ आर्टिकल दा का परियोग कर ले तो यह हो जाता है हमारा लोग people कैसे the English the English मतलब अंग्रेज लोग the Hindi मतलब हिंदी लोग the French मतलब French लोग तो याद रखेगा कि अगर भासा बताना हो तो आर्टिकल का परियोग नहीं करते हैं तो English, Hindi, French ये भासा बता रहा है लेकिन अगर लोग बताना हो तब दा का परियोग करेंगे the English, English, लोग the Hindu, Hindu, लोग the French, French, लोग तो यहाँ तो हम language का बात के कहा क्या यहाँ तो हम language का बात के है और language को क्या बोला है कि पूरा popular है, क्या popular है language popular है English, लोग होँआ सौथ इंडियन में परचलित नहीं है popular नहीं है अंग्रेज लोग पर चलित नहीं है popular पर सिद्ध कोन है उसका भासा, इंगलीज भासा अंग्रेज लोग नहीं तो फिर यह दा को हटाना पड़ेगा समझ माया आगे बढ़ते हैं can हमारा model और model के बाद भरवन चाहिए यह सही है can you imagine यह पहला पार्ट सही है कोई गलती नहीं है can you imagine that कि c आप c हमारा क्या singular तो इसके साथ क्या परियोग है singular c has सही है कोई दिकत नहीं c singular है तो has भी तो singular है क्योंकि s for singular होता है भार में तो यहां तक सही है 30 30 गो का बात कर रहे है 30 को का बात कर रहे है और जब 30 को हमारे पास pair है तो फिर यह pair नहीं होगा वाई क्या होगा pairs क्योंकि 30 जोडे हैं हम बोलते हैं 30 जोडे जूते 30 जोडे बोलते 30 जोडा नहीं 30 जोडे तो pair है तो क्या हो जगा pairs क्योंकि 30 pairs होगा 30 pairs of कि अखिर क्यों नहीं हुआ option और क्यों हुआ और कितना grammar हम सीखे ये 10 से हलाकि question 10 है लेकिन 10 पचे 50 सायद सीख गए होगे 50 rule इसमें से कि क्या है और क्या नहीं है चोटा चोटा rule मिला करके तो उमीद करते हैं कि ये session बहुत अच्छा लगा होगा तो अगर आपको लगता है कि ह तुम कुछ सीखे हैं तो आप हमारे साथ continue रही आगे और नहीं लगा कि कुछ और कमिया है तो फिर ऐसे भी कर सकते क्योंकि समय आपका किमती हम ले नहीं सकते सरकारी नौकरी लेना आपको जोड़ी है ठीक तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में